SHIKSHA IAS INSTITUTE बिलासपुर की ओर से मैं वेद सर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की जो वीडियो है ये ख़ास तौर पर एसआई मेंस को फोकस लेकर बनाई जा रही है। आप सभी को पता है कि एसआई मेंस का जो संशोधित पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, वो आ चुका है और इसमें कुछ परिवर्तन भी है, इसमें कुछ नए टॉपिक्स भी जोड़ दिए गए हैं। इसी एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए हमारे संस्था की ओर से एसआई मेंस की TEST SERIES चालू की जा रही है, जो इस प्रकार से है। ये जो TEST SERIES है ये 12 अप्रैल से लेकर 31 मई तक, समय रहेगा 2 से लेकर 4 बजे पीएम में। कुल जो है इसमें 15 टेस्ट हमारी संस्था के द्वारा कराई जाएगी। जो TEST SERIES है वो कहा जाए तो हफ्ते में 2 बार होगी। कुल जो है 100 प्रश्न होंगे और यह जो टेस्ट है वो पेपर वाइज लिया जाएगा। जैसे 3 पेपर हैं, सिलेबस आप देखे होंगे तो पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 है। पेपर 1 जो लैंग्वेज का है यहाँ से 100 प्रश्न, पेपर 2 जो जीएस का है सामान्य अध्ययन का, यहाँ से 100 प्रश्न, और पेपर 3 जो एप्टीट्यूड का है वहाँ से जो है आपके 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। सिलेबस में यह भी बताया गया है कि वस्तुनिष्ठ के अलावा लिखित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो लिखित प्रश्न जो है लैंग्वेज के लिए खास कर दिया गया है, तो वहाँ पर आप देखे होंगे कि अपठित गद्यांश, पद्यांश दोनों हैं। इसके अलावा संक्षिप्तीकरण है। इसके अलावा ऐसे में इंग्लिश ऐसे में आपको कोई भी एक टॉपिक पर ऐसे लिखना है और साथ ही साथ कुछ ट्रांसलेशन हैं जो हिंदी टू इंग्लिश और इंग्लिश टू हिंदी हैं। तो इसी प्रारूप में जो है लैंग्वेज का पेपर आपके सामने रहेगा। क्लियर? तो ये कुल जो है 15 टेस्ट है। इस TEST SERIES की आवश्यकता क्यों है दोस्तों, तो मैं बताना चाहूँगा कि जितने भी अभ्यर्थी हैं उनके सामने यही प्रश्न आता है कि प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाएंगे, पहला प्रश्न। दूसरा जो रहता है कि इसके पहले 2012 में, आज से 10 से 11 साल पहले पूछा गया था, उस समय परीक्षा का प्रारूप कुछ कुछ ऐसा ही था, लेकिन उस समय जो प्रश्नों का स्तर है, अभ्यर्थियों की संख्या है, वो अलग थी। अभी अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा है, प्रश्नों का स्तर कुछ अपडेटेड रहेगा। तो TEST SERIES की आवश्यकता क्यों? क्योंकि आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाएगा, एक एग्जाम हॉल का माहौल दिया जाएगा और प्रश्नों का जो प्रारूप है उसी मेंस एसआई मेंस के प्रारूप के आधार पर ही तैयार किया जाएगा।
ताकि जो चुनिंदा प्रश्न हैं उसको आप फेस कर सकें। कुछ डिस्क्रिप्टिव जो प्रश्न हैं उनको उसी पैटर्न में आप दे सकें। कुल मिलाकर दोस्तों, आप अपनी तैयारी को इस TEST SERIES के माध्यम से मजबूत बना सकते हैं। और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है प्रेजेंस ऑफ माइंड, जो एग्ज़ाम के समय आपका जो माइंड काम करता है, जहाँ पर हमको डर लगता है और डर की वजह से हम कुछ क्वेश्चन को गलत बना के आ जाते हैं, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो बार-बार नहीं होगी अगर आप इस TEST SERIES को देते हैं। एक सामान्य फ़ी के माध्यम से इस TEST SERIES को उपलब्ध कराया जा रहा है आपके सामने। तो 12 अप्रैल से 31 मई तक इसका जो डेट है ये रहेगा। कुल 15 टेस्ट हैं, याद रखिएगा। अब देखिए इसके कुछ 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 जो बातें हैं वो क्या क्या हैं। तो पहला तो ये बात कंफर्म है कि TEST SERIES पूर्णतः क्या होगी, संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार होगी। आप देखे होंगे कि कुछ कुछ संशोधन हुआ है, कुछ नए टॉपिक्स जैसे यातायात के नियम हैं, मानव अधिकार हैं। अगर आप सिलेबस के बारे में भी देखना चाहें तो यूट्यूब में हमारी संस्था की ओर से एक वीडियो ऑलरेडी डल चुका है जो अपडेटेड सिलेबस के बारे में बताया गया है, जिसमें कौन-कौन से टॉपिक नए हैं, किस कौन-कौन से टॉपिक पुराने हैं, कौन से ऑब्जेक्टिव्स प्रश्न आएंगे, कहाँ से डिस्क्रिप्टिव प्रश्न आएंगे, वो सारा चीज़ हमारे यूट्यूब चैनल में डला हुआ है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये जो TEST SERIES है पूर्णतः क्या होगी, संशोधित पाठ्यक्रम के अनुसार होगी। दूसरा, दूसरा जो पॉइंट है, पेपर वन ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों प्रकार का होगा। पेपर टू, पेपर थ्री जो जीएस का है, जो एप्टीट्यूड का है, वो ऑब्जेक्टिव प्रारूप में होगा। तीसरा जो है, लिखित प्रश्नों के जो उत्तर हैं, जो प्रश्न दिए जाएंगे लिखित वाले, उसके लिए ओ एम आर सीट के साथ ही आपको ब्लैंक स्पेस दिया जाएगा। वहाँ पर भी क्या है दोस्तों, शब्द सीमा है, उसी शब्द सीमा में आपको लिखना रहेगा। कुल मिलाकर जो पेपर वन है उसमें ओ एम आर के साथ ही आपको आंसर शीट भी उसी में स्पेस के साथ में दिया जाएगा, ताकि वहाँ पर आप डिस्क्रिप्टिव पैटर्न में प्रैक्टिस कर लें। फोर्थ पॉइंट है, TEST SERIES के जो रिजल्ट हैं वो उसी वीक के अंत में नोटिस बोर्ड के माध्यम से, और इसके लिए जो TEST SERIES के जितने भी अभ्यर्थी हैं जो रजिस्टर्ड हैं उनका एक व्हाट्सएप में ग्रुप बनाकर वहां पर वो रिजल्ट को बताया जाएगा। TEST SERIES से संबंधित जानकारी समय-समय पर व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। जो भी जानकारियां रहेंगी हमारे द्वारा, हमारी टीम के द्वारा एक ग्रुप बनाया जाएगा और उस, उस ग्रुप में जो TEST SERIES का ग्रुप है उसमें जो भी TEST SERIES से संबंधित जो चीज़ें हैं, उस, वो जो अपडेट्स हैं वो सारे वहाँ पर उपलब्ध कराए जाएंगे।
अगर किसी प्रश्न में दावा आपत्ति है, आपको कोई प्रश्न समझ नहीं आ रहा है, उसके आंसर में कोई किसी प्रकार की दिक्कतें हैं कि आंसर क्यों हुआ, कैसे हुआ, अगर इस बारे में अगर कोई जानकारी चाहिए तो आप उस प्रश्न के को जो है आप व्हाट्सएप में जो ग्रुप बना रहेगा उसमें आप डाल सकते हैं, या हमारी जो टीम है उस विषय से संबंधित टीचर्स यहाँ क्लास में आकर उस प्रश्न का समाधान आपको बता देंगे प्रत्यक्ष रूप से पहुंचकर। इसके अलावा देखिए एक खास बात है जो हमारी टीम कर रही है आप लोगों के लिए, एक नॉमिनल सी चीज़ें देखिए दोस्तों, इससे क्या होगा, आप, आप मोटिवेट होंगे। तो ये क्या चीज़ है, तो प्रत्येक टेस्ट में जो फर्स्ट, जिसका फर्स्ट मेरिट लिस्ट में पहला जो स्थान होगा उसको संस्था की ओर से कोई ना कोई एक आकर्षक इनाम भी दिया जाएगा। ये जो इनाम है वो तो एक माध्यम है ताकि आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करें, और इसके अलावा और कुछ नहीं है। आप पद पाएं, यही हमारी संस्था की क्या है का उद्देश्य है, हमारी टीम का उद्देश्य है। तो ठीक है दोस्तों, ये कुछ पॉइंट्स है, इसको देख लीजिएगा। 12 तारीख से चालू हो रहा है। जिन अभ्यर्थियों को TEST SERIES दिलाने की जो है आपका उम्मीद है, जो TEST SERIES दिलाना चाहते हैं वो संस्था में आएँ, अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं और अपना स्थान सुनिश्चित करें। इसके साथ ही विदा लेना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.